हेलो एवरीवन, आज है सेकेंड अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Ruchi Soya के बारे में। नौ सौ पैंतीस रुपए के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है। हाल फिलहाल में ही FPO इसका लॉन्च हुआ था। FPO को कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं मिला था, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी सामने आई कि पहली बार सेबी ने ये कहा कि रिटेल इन्वेस्टर्स के पास ये मौका होगा कि वो अपनी बिड को कैंसिल कर सकते हैं, और वाकई में काफ़ी लोगों ने अपनी बिड कैंसिल भी करी। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Ruchi Soya नौ सौ पैंतीस रुपए का ये जो शेयर है उसमें चल क्या रहा है और आखिर क्या गेम खेला गया इस कंपनी में। तो Ruchi Soya अगर हम बात करें शुरुआत से तो कंपनी बहुत ज़्यादा कर्जे में थी और डूबकर बर्बाद हो गई। कर्जे के वजह से कंपनी चली गई भैया दिवालिया कोर्ट के प्रोसेस में, और वहां से बाबा रामदेव ने इस कंपनी को अक्वायर कर लिया। अब हुआ क्या था, इस कंपनी के ऊपर बैंकों का कर्जा था दस हजार करोड़ रुपए। दस हजार करोड़ रुपए का कर्जा था जो ये चुका नहीं पा रही थी। अब देखो, बाबा रामदेव ने अक्वायर तो कर लिया इस कंपनी को, ठीक है, लेकिन कर्जे का क्या हुआ? कर्जे का ये हुआ कि दस हजार की जगह बैंकों ने बोला ठीक है दस हजार नहीं, आप चार हजार तीन सौ करोड़ के आसपास जो जो रकम है वो आप चुकाइए। बाबा रामदेव ने बोला कि ठीक है हम चुका देंगे। हालांकि इस बीड में अदानी विल्मर भी शामिल था, अदानी ग्रुप भी शामिल था यहाँ पर, लेकिन बाद में अदानी बैकआउट कर गया और बाबा रामदेव ने इस कंपनी को खरीद लिया। अब यहाँ पर गेम क्या हुआ? गेम ये हुआ कि चार हजार तीन सौ करोड़ जो बैंक को चुकाने थे, ठीक है, बाबा रामदेव को, पतंजलि को इस कंपनी को अक्वायर करने के बदले में, तो उन्होंने बैंक से ही पैसा लिया दोबारा कि अच्छा ठीक है हमको लोन दो, और वही पैसा उन्होंने बैंक को चुकाया, थोड़ा बहुत चुकाया, ठीक है, और बाकी का हजार करोड़ उन्होंने अपने अंदर से डाला वर्किंग कैपिटल के तौर पर, ठीक है, और Ruchi Soya को कुछ वक्त के लिए चलाया। और अब ये लेकर आ गए FPO. अब FPO जो लेकर आए हैं वो है चार हजार तीन सौ करोड़ का FPO इनका, ठीक है। तो यहां पर सीधे सीधे तौर पर अब ये कह सकते हैं कि FPO आने के बाद बाबा रामदेव के पास इक्यावन पतंजलि के पास इक्यावन परसेंट की होल्डिंग रहेगी, उन्नीस परसेंट की होल्डिंग पब्लिक के पास रहेगी। तो यहां पर आप खुद देखिए कि ये जो कंपनी को इन्होंने अक्वायर किया था वो सिर्फ चार हजार तीन सौ करोड़ के आसपास की थी, ठीक है, और उसके लिए भी पैसा उन्हीं बैंक ने इनको दिया जिस बैंक ने दस हजार करोड़ का कर्जा माफ कर दिया था Ruchi Soya को, और उसकी जगह बोला कि ठीक है चार हजार तीन सौ करोड़ दे दो। मतलब आप ही की जेब से सौ रुपये आप आ, मतलब आपको सौ रुपये चुकाने हैं किसी कंपनी को, आपने बोला कि ठीक है सौ रुपये मत देना आप, आप मुझे चालीस रुपये दे दो, ठीक है। अब दूसरा पर्सन आके कहता है कि ठीक है मुझे तुमको चालीस रुपये देने हैं, तुम एक काम करो मुझे चालीस रुपये दो, मैं तुमको वापस देता हूँ वो पैसा। तो ये पूरा गेम यहाँ पे खेला गया। अब बाबा रामदेव के पास जो इक्यावन परसेंट की होल्डिंग है वो फ्री की है अब उनके पास, फ्री की होल्डिंग है। हालांकि नो डाउट उन्होंने कंपनी को एक साल के लिए चलाया भी है और काफ़ी प्रॉफिट भी कमा रही है कंपनी, लेकिन फिर भी अगर आप देखो तो ये वाकई में किसी नॉर्मल पर्सन को इतनी बड़ी लिबर्टी कभी नहीं मिलती है। अगर आप और हम जाएंगे कहीं पर भी किसी बैंक से किसी चीज़ को लेने के लिए तो हमको इतनी लिबर्टी कभी नहीं मिलेगी। और Ruchi Soya के FPO को लेकर भी अगर देखा जाए तो एफपीआई में अगर देखा जाए तो दो दिनों में 97% बिल विड्रॉ, मतलब बिड्स जो थी वो विड्रॉ हुई है। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये कहना है बिजनेस स्टैंडर्ड वेबसाइट का। यहाँ पर अगर आप देखने की कोशिश करो तो FPI had bid for nearly 7.5 billion shares of which they cancel 7.20 billion, ये डेटा बता रहा है। तो काफ़ी लोगों ने ये जो बिड थी वो विड्रॉन भी करी है, रिटेल इन्वेस्टर्स ने भी बिल विड्रॉन करी है। आप देखिए retail investors withdraw five lakh sixty seven sorry sixty nine thousand eight hundred thirty five bids. तो यहाँ पर भी इनकी तरफ से विड्रॉन देखने को मिला है। इवन एम्प्लॉयज़ की अगर हम बात करें तो हालांकि देखो एम्प्लॉयज़ बहुत ज़्यादा यहाँ पर कह सकते हैं कि Ruchi Soya में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टेड है, क्योंकि जनरली एम्प्लॉयज़ के ज़्यादा ही बड़ी खरीदारी देखने को मिली है हमें सबसे ज़्यादा, और ये पहली बार देखने को मिला है। तो पतंजलि डेफिनेटली बिजनेस अच्छा कर रही है, Ruchi Soya बिजनेस अच्छा कर रही है, लेकिन जो गेम खेला जा रहा है उसको समझिए। और इतनी बिड अगर कैंसिल हुई है, ठीक है, अगेन FPO मुझे लगता है कि जिनको मिलेगा वो पॉजिटिव में ही रहेंगे। रीज़न ये है कि मुझे नहीं लगता कि इनका जो FPO है वो अभी आई थिंक पाँच छः तारीख को लॉन्च मतलब आपको मिल जाएगा, लेकिन जिस दिन मिल जाएगा ना सबको, लोगों ने सिर्फ और सिर्फ जो जिन लोगों ने भी अभी इन्वेस्टेड है वो सिर्फ और सिर्फ लिस्टिंग गेन के लिए बैठे हुए हैं यहाँ पर। मान लो कि तब तक ये शेयर अगर आठ सौ रुपये पर भी आ जाता है, ठीक है, लोग पहले ही दिन में धड़ाधड़ बेचेंगे। उसका रीज़न ये है कि Ruchi Soya में अब तक इस शेयर को कंट्रोल करना बहुत आसान था, क्योंकि प्रमोटर के पास 98.90% की होल्डिंग थी, मतलब 99% की होल्डिंग सिर्फ और सिर्फ पतंजलि के पास थी। अब मार्केट में एक ही परसेंट की होल्डिंग बची थी, उसमें से भी 1.10% है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास। रिटेल इन्वेस्टर के पास ज़्यादा कुछ है ही नहीं यहाँ पर अभी के वक्त में अगर देखा जाए तो। तो इन दोनों के पास इतनी सारी होल्डिंग थी तो शेयर को कंट्रोल करना बहुत आसान था। अब आप सोचिए कि अब इनके पास होल्डिंग रह जाएगी 81% की। एंकर इन्वेस्टर के पास डेफिनेटली कुछ रहेगी, लेकिन रिटेल इन्वेस्टर के पास भी कुछ पोर्शन है। तो याद रखिए जब मार्केट में ज़्यादा इक्विटी होगी तो डेफिनेटली तब कंट्रोल करना मुश्किल होगा। इवन आपने खुद देखा होगा कि पहली बार पतंजलि मतलब Ruchi Soya के शेयर में रिटेल पार्टिसिपेशन बहुत कम था।
उसके सामने एम्प्लॉयज़ ज़्यादा थे, एफ आई ज़्यादा थे, डी एल ज़्यादा थे, तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें थी कि जनरली होता कि रिटेल लोग ज़्यादा खरीदारी करते हैं, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ था। और Ruchi Soya को लेकर मुझे अब भी लगता है कि देखो, मैं अगेन कह रहा हूँ, जिनके पास FPO में अलोकेट होगा वो लॉस में नहीं जाएंगे, ठीक है, लेकिन वो लॉस में तब जा सकते हैं अगर वो पहले दिन लिस्टिंग के दिन अगर वो इसका इस्तेमाल नहीं करते। अगेन मेरी कोई रिकमेंडेशन नहीं है ये, आप अपने हिसाब से सोचिए। लेकिन जब ज़्यादा शेयर्स अभी तक मेरा एक ही सवाल है यहाँ पर कि अब तक इसको कंट्रोल करना बहुत आसान था क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी थी नहीं मार्केट में। जब मार्केट में ज़्यादा क्वांटिटी आएगी इसको कंट्रोल करना मुश्किल होगा और डेफिनेटली आपको बिकवाली देखने को मिलेगी, क्योंकि प्रीवियसली हम सब ने देखा है कि आईपीओ में लोगों ने अपने हाथ जलाए हैं जिन लोगों ने समय पर प्रॉफिट बुक नहीं किया है। बहुत कम आईपीओ ऐसे हैं जो अभी भी लगातार बढ़ रहे हैं, ज़्यादातर आईपीओ बढ़ने के बाद तीन चार दिन की तेज़ी के बाद धड़ाम से नीचे गिरे भी है। तो यही मैं कहना चाहूँगा Ruchi Soya को लेकर कि बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर हो रही है और उस चीज़ के बारे में जानना समझना ज़रूरी है। कंपनी मेरे हिसाब से अच्छी है, अगेन मैं कह रहा हूँ Ruchi Soya ख़राब कंपनी नहीं है, अच्छी कंपनी है, लेकिन जिस प्राइस पर ट्रेड कर रहा है वो प्राइस मेरे हिसाब से करेक्शन आ सकता है। यहाँ पर ये प्राइस मेरे हिसाब से महंगा है, करेक्शन आ सकता है और FPO जैसे ही सबको मिल जाएगा मेरे हिसाब से एक प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकती है उस दिन। तो नज़र रखिए Ruchi Soya के ऊपर। और अभी भी यही कहूँगा कि पैनिक मत करिएगा, लेकिन अगर अपॉर्चुनिटी मिलती है तो उसका फ़ायदा उठाना भी ज़रूरी है। अगर कंपनी के मालिक उठा सकते हैं तो हम क्यों नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Ruchi Soya के बारे में आप क्या सोच रहे हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.